हिजबुला का अपरेशन अर्बाइन, मारे इसराइल के बाइस सैनिक महस 24 घंटे के अंदर हिजबुला लडाकों ने इसराइली सेना पर ऐसा खुंखार और बेरहम हमला किया है कि इसराइल की प्रदान मंत्री नेतन याहू और रक्षा मंत्री यौफ गैलन्ट के होश पाकता हो गए है इसराइल को रत्ती भर उम्मीद नहीं थी कि हिजबुला तेलवीव के पास इसराइली सेना के गिलॉट पेस को तबा कर सकता है हिजबुला के चीफ नसरल्ला ने डंके की चोप पर दावा किया है कि हिजबुला ने रॉकेट और ड्रोन हमलों से इसराइल के 22 सेनिकों को मार डाला है लिबनान के अलमयादीन टीवी चैनल ने हिजबुला और यॉरप के अपने सूतरों के आधार पर जो दावा किया है वो हैरान करने वाला है लिबनान के अलमयादीन टीवी चानल के दावों के मताबिक इसराइल पर हिजबुल्ला ने दो चरणों में हमले किये है हम आपको अनिमेशन के जरीए समझाने की कुश्च करते हैं कि आखिर हिजबुल्ला ने इसराइली सेना पर इतना बड़ा हमला कैसे किया है अलमयादीन टीवी चानल के मताबिक हिजबुल्ला ने इस बार आपरेशन आरबाइन के तहट इसराइली सेना पर हमला किया है इसराइल की खूफिया यूनिट 8200 को निशाना बनाया है दावों के मताबिक शुरू में हिजबुल्ला ने अंधादुन रॉकेट से इसराइली बेस पर हमले किये जिसमें से ज्यादातर रॉकेट को इसराइल के आईरन डोम ने तभा कर डाला इस बुल्ला का दावा है कि ऐसा उसने जानबूच कर किया था ताकि आईरन डोम की प्रतिरोंद की शम्ता को खत्म किया जा सके इसके बाद इस बुल्ला ने इसराइल के गिलॉट बेस पर दूसरे चरण का खौफनाख हमला किया इस बुल्ला ने अचानक सैकलो डोम से इसराइली बेस पर हमले कर दिये डोम का हमला इतना तेज था कि गिलॉट बेस में बैठे इसराइल खौफिया यूनिट 8200 के सैनिकों को बचने का मौका तक नहीं मिला अलमयादीन टीवी चैनल के मुताबक इस बुल्ला के ड्रोन हमलों की वज़ा से इसराइल के 22 सैनिक मारे गए हैं जबकि 74 इसराइली सैनिक बुरी तरह से जखमी है बिल्हर्ब ला युगयर मौकिफना नहनु मिन बिदाय कुलना अनना नसानिद घजज़ा वादता इज़ा हसल फर फिए एई मकान फिल आलम अन्मफरूँद अन्न मौालज़ तकून बांतिहा इसराइल ने कल ही डक्षणी लिबनान में मौजूद हिस्बुल्ला के 20 से ज्यादा ठिकानों पर भहनकर हवाई हमले किये थे इस्राइल के इस हवाई हमले में 15 बार एर स्ट्राइक हिस्गुल्ला पर की गई थी इस्राइल ने इस हमले के बाद दावा किया था कि उसके हमले में दक्षणी लिबनान में मौझूद हिस्गुल्ला का एक टॉप कमांडर मारा गया है हैरानी की बाद तो ये है कि इसराइल के इतने बड़े दावे के महज 10 घंटे बाद ही हिस्बुल्ला ने तलवीव के पास मौजूद इसराइली सेने ठिकानों को तबा और बरबाद कर डाला है हिस्बुल्ला इस हमले को लेकर और क्या दावे कर रहा है जरा ये भी जान लीजिए हिस्बुल्ला का उपरेशन अर्भाईन मारे इसराइल के 22 सेनिक हिस्बुल्ला के दावों के मताबिक उपरेशन अर्भाईन इसराइली सेना के लिए काल साबित हुआ है दावों के मुताबिक हिजबुल्ला ने महज एकी हमले में इस्राइल के 22 सैनिकों को जहां मानने का दावा किया है तो वही 74 सैनिक घायल करने का भी दावा किया है इसबुल्ला का दावा है कि उसने अपने टॉप कमांडर हज मुहसिन को फउच शुकर की हत्या का बतला इसराइली सेना से ले लिया है कमांडर फउच शुकर को 30 जॉलाई को बेरूत में एक मिसाइल हमले से इसराइल ने मार दिया था इस्बुल्ला चीफ नसरल्ला के मुताबिक ओपरेशन अर्बाइन के तहट तेलवीव से 40 किलोमीटर और लेबनान से 75 किलोमीटर दूर इस्बुल्ला ने हमले किये हैं इस्बुल्ला ने इस्बुल्ला की खूफिया यूनिट 8200 को निशाना बनाया है जो लगातार दक्षणी लिबनान पर हमले कर रही थी इस्बुल्ला के रॉकेट्स ने अलजलील पैन हैंडल को निशाना बनाया है पिछले कुछ घंटों में हिजबुल्ला ने उत्री इसराइल पर 60 से ज्यादा रौकेट तागे हैं इसराइली सेना दक्षणी लिबनान में हिजबुल्ला पर हमले कर रही है इसराइली सेना के मताबिक उसने हिजबुल्ला के जैबकिन, कलेले के बहरी आलाके, रशायाल फकर और येटर पर हवाई हमले किये है जब कि एक इसराइली टैंक ने कफर चौबा, अलखियाम पर भेंकर हमले किये है इसके अलावा इसराइली सेना ने अलवजानी पर भी हमले किये है हिजबुला को कमजोड समझना शायद इसराइली सेना की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुकी है इस्राइली सेना बेशक घाजा के साथ साथ लिबनान पर घातक हमले कर रही हो लेकिन खुद इस्राइल के टॉप सेनने अफसर चितावनी दे रहे हैं कि हिजबुला को हमास समझना इस्राइली सेना की बड़ी भूल साबित हो सकती है हम आपको इसराइल के इसराइली रिजर्व मेजर जनरल यिजजाग ब्रिक के बयान और चिताबनी दिखाते हैं जिसमें वो साफ साफ संकेत दे रहें कि हिजबुल्ला के सफाय के चक्कर में कहीं इसराइल कहीं सफाया न हो जाए रिजर्व मेजर जनरल यद्जाक ब्रिक का साफ कहना है कि अगर लिबनान से सीधी और बड़ी जंग इसराइल ने की तो हिजबुल्ला इसराइल के तेलवीव गुजडेन को तबहा कर सकती है इसराइली जनरल ने यहां तक कहा कि अगर इसराइल ने लिबनान के साथ युद्ध को आगे बढ़ाने का फैसला किया तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगी उन्होंने यहां तक कहा कि इसराइली सेना के टॉप अफसरों की बात निरर्थक होती जा रही है इसराइली चैनल 12 के साथ एक इंटर्व्यू में इसराइली जनरल ब्रिक ने यहां तक कह दिया कि हिजबुल्ला पर हमले का जूटा प्रचार बंद करें क्योंकि इसराइली सेना काफी चोटी है इसराइली सेना के पास सिर्फ 6 डिविजन है जो हमास तक को खत्म नहीं कर सकती है ऐसे हालात में लेबनान में हिजबुल्ला से सीधी जंग इसराइली सेना की 6 डिविजन नहीं कर पाएगी और लिबनान युद इसराइल के वजूद पर बहुत भारी पढ़ सकता है इसराइली जनरल यजजाग ब्रिक खुलम खुला इसराइली टीवी चैनल पर इसराइली सेना को कटगरे में खड़ा कर रहे हैं इसके पीछे की सबसे बड़ी वज़ा है हिस्बुला की जबरदस सेन शम्ता इसराइली सेना खुद मानती है कि हिस्बुला के पास 45,000 लडाके हैं जिसमें से 20,000 सक्रिये रहते हैं और 25,000 रिजर्व में हैं हमास के विपरीद हिस्बुला के पास शक्ति-शाली मिसाइलें और रॉकेटो की सीरीज मौजूद है जिन की संक्या वॉशिंग्टन में मौजूद वॉर एक्सपर्ट्स के मताबिक 2,000 लाग तक है हिस्बुला की दो लाग मिसाइल और रॉकेट ऐस्राइल के शक्ति-शाली ऐर फॉस और मिसाइल रक्षा नेट्वर्क को पूरी तरहा से तबा कर सक्ति है और एक्रनות הללו, אני חוזר ואומר, तועמים את मिटवי ה-27 במאי שזכה לתמיכה האמריקנית אני מבקש שוב להדגיד שהחמאס עד לרגע זה דווק בסרבנותו और फिलो रोश अलाग निचिग लशिखोट बदोखा वलखन इतलाग अच्छ लाफनोत लखमास वले सिन्वार वलो लेमशलित इस्राइल जरा हिस्बुला की इस वीडियो को देखिए जहां एक विशाल सुरंग में हिस्बुला के खतरनाक लड़ाके घातक हत्यारों से लैस दिखाई दे रहे हैं वीडियो में हिस्बुला के लड़ाके सूपर सोल्जर्स की तरह नज़र आ रहे हैं हिस्बुला की सुरंगों की खास बात यह है कि ये लगबग दो मंजिल उची है सुरंग में घातक मिसाईले रॉकेट भरे पड़े हैं बड़े बड़े ट्रकों पर सैकडों मिसाईले लदी हुई हैं चौकाने वाले हिस्बुला के वीडियो में नई इमाद फोर्स सुरंग दिखाई गई है अभी तक दुनिया हमास की सुरंगों के बारे में ही जानती थी लेकिन पहली बार हिस्बुला ने घातक हत्यारों से लैस सुरंग दिखा कर इसराईल और उनके सैयोगियों के होश उड़ा दिये है दावा किया जा रहा है कि एरान के सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर ही हिस्बुला ने इसराईली सेना पर हमले तेज किये है हिस्बुला चीफ हसन नसरल्ला और सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर हजबुला ने पहली बार सुरंग मिसाइल इसराइल पर हमला करने के लिए खूल दी है इस अफ़ते इसराइली आर्मी रेडियो के मताबक नेतन याहू सरकान ने इस बुल्ला जंग के लिए अतरिक्त पचास हजार रिजर्फ सेनिकों को बुलाने को मनजूरी दे दी है इसराइली सेना ने लिबनान में बंबारी कर हजबुला के कई वरिष्ट कमांडरों को मार गिराया है इसके बावजूद हजबुला के हमले रुकने का नाम नहीं ले रहें ऐसे में क्यास लगाए जा रहे हैं कि इसराइली सेनिक जल्दी लिबनान में घुसकर हिजबुल्ला के खिलाफ जमीनी कारवाई कर सकते हैं हालकि विशेशक्डियों का मानना है कि हिजबुल्ला को जड़ से खत्म करना इसराइल के लिए आसान नहीं होगा फिलहाल जिस तरह से हिजबुल्ला ने इसराइल के 22 सेनिको को मारने का दावा किया है उससे साफ हो गया है कि अब हिजबुल्ला और इसराइल में बेहत खूनी जम्ग समीन पर शुरू हो जाएगी